तो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारी इस YouTube की नई वीडियोस में। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो जानकारी आज आपको देने वाले हैं वो व्यापम की जानकारी है। तो व्यापम में एक वैकेंसी आई हुई है यहाँ पर वर्तमान में 2022 के लिए। तो यहाँ पर सबसे फ्रंट में यहाँ पर शो कर रहा है कि ऑनलाइन फॉर्म जो है group five paramedical and nursing combined recruitment test 2022 start form 14 अक्टूबर 2022। तो 14 अक्टूबर 2022 से है Group 5 के है जो ये पैरामेडिकल एंड नर्सिंग के लिए यहाँ पर ये जो फॉर्म है यहाँ पर ओपन हो गए, ओपन होने वाले हैं। तो ये 14 अक्टूबर इसका जो नोटिफिकेशन यहाँ पर डल चुका है। तो यहाँ पर जो है हम रूल्स बुक के माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे कि इस फॉर्म के लिए क्या है, क्या है इसके अंदर, ये देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम ओपन कर लेते हैं इसको। तो इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। तो ये रूल्स बुक है हमारी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की। तो यहाँ पर देखिए समूह 5 के अंतर्गत सहायक पशु चिकित्सक, क्षेत्र अधिकारी, स्टाफ नर्स, प्रयोगशाला तकनीशियन व अन्य पदों की जो यहाँ पर सीधी भर्ती व बैकलॉग सीधी भर्ती हेतु संयुक्त भर्ती परीक्षा 2022 के लिए यहाँ पर ये जो है वैकेंसी निकाली गई है। तो परीक्षा संचालन एवं भर्ती नियम पुस्तिका है ये। तो यहाँ पर देख लेते हैं। तो इसके जो आवेदन है यहाँ पर 14 अक्टूबर 2022 से जो है यहाँ पर प्रारंभ होने वाले हैं। साथ में जो है इसकी अंतिम तिथि यहाँ पर बताई गई है 28 अक्टूबर 2022। और इसमें जो संशोधन की जो तिथि दी गई है यहाँ पर जो है 14 अक्टूबर 2022 ये दी गई है। और आवेदन में संशोधन करने की अंतिम तिथि है 2 नवंबर 2022 तक जो है आप इसके जो है यहाँ पर संशोधन करवा सकते हैं। साथ में यहाँ पर जो है परीक्षा दिनांक भी यहाँ पर दिया गया है। तो परीक्षा दिनांक जो है यहाँ पर 25 नवंबर 2022 शुक्रवार से यहाँ पर प्रारंभ होगा, ये बताया गया है नोटिस में इस रूल्स बुक में। उसके बाद परीक्षा शुल्क यहाँ पर दिया गया है। तो परीक्षा शुल्क यहाँ पर जो है अनारक्षित अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर जो है पाँच सौ रुपये प्रति प्रश्न पत्र के हिसाब से यहाँ पर दिया गया है। साथ में जो है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, निःशक्त जन अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर ये जो है केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासी होने चाहिए। इनके पास मध्य प्रदेश मूल निवासी का जो है स्थायी जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए या फिर निःशक्त जन का प्रमाण पत्र होना चाहिए। तो उसके लिए यहाँ पर जो है दो सौ पचास रुपये प्रति प्रश्न पत्र यहाँ पर जो है शुल्क का भुगतान करना होगा। यहाँ पर जो है सीधी भर्ती, ब्लॉक लॉक भर्ती, यहाँ पर कोई शुल्क यहाँ पर नहीं बताया गया है। साथ में जो है यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन जो है क्योस्क के माध्यम से भरने वाले अभ्यर्थी होते एमपी ऑनलाइन पोर्टल पर जो है यहाँ पर साठ रुपये जो है शुल्क जो है अतिरिक्त यहाँ पर देना पड़ेगा। और रजिस्टर्ड सिटीजन यूजर आईडी के माध्यम से लॉगिन करके फॉर्म भरने पर यहाँ पर आपको जो है बीस रुपये अतिरिक्त शुल्क यहाँ पर दिया जाएगा। यहाँ पर दिया गया है ऑनलाइन परीक्षा पद्धति की समय सारणी भी यहाँ पर दी गई है कि कब इसके एग्जाम होंगे। तो यहाँ देख लेते हैं परीक्षा का दिनांक व दिन यहाँ पर देखिए 25 नवंबर 2022 से शुक्रवार से यहाँ पर प्रारंभ होगा। परीक्षा की जो पाली होगी दो पालियों में होगा, प्रथम पाली और द्वितीय पाली।
यहाँ पर रिपोर्टिंग के लिए प्रथम पाली में जो है सात बजे से आठ बजे तक जो है रिपोर्टिंग होगी और दूसरी पाली में जो होगा यहाँ पर एक बजे से दो बजे तक यहाँ पर रिपोर्टिंग होगी, जिनका दूसरी पाली में यहाँ पर एग्ज़ाम होगा। और यहाँ पर जो है महत्वपूर्ण निर्देश पढ़ने के लिए जो समय है यहाँ पर आठ बजे से जो है, वो सॉरी आठ बज के पचास मिनट से नौ बजे तक यहाँ पर जो है आपको निर्देश पढ़ने के लिए दस मिनट का समय दिया जाएगा। साथ में यहीं पर दस मिनट का दूसरी पाली में समय दिया जाएगा। दो बज के पचास मिनट से तीन बजे तक यहाँ पर दस मिनट का आपको समय दिया जाएगा। तो उत्तर अंकित करने के लिए कितना समय यहाँ पर मिलेगा? तो यहाँ पर जो कि नौ बजे से ग्यारह बजे तक आपका प्रथम पाली का पेपर रहेगा दो घंटे का। साथ में जो है तीन बजे से पाँच बजे तक जो है दो घंटे का जो है दूसरी पाली का पेपर रहेगा। और यहाँ पर जो है कुछ टिप्पणियाँ दी गई हैं, जैसे कि आपका आधार का पंजीयन होना चाहिए, यूआईडी से आपका जो सारा डाटा जो है वेरीफाई होना चाहिए। और साथ में आपको सिंपल शॉर्ट में बता दें कि आपका जो है आधार का जो डाटा है आपके जो है मार्कशीट वगैरह से जो है यहाँ पर मैच होना चाहिए। और साथ में जो है बायोमेट्रिक आपका जो है प्रॉपरली होना चाहिए, अनलॉक यहाँ पर होना चाहिए कि आपका अगर परीक्षा सेंटर पे आप जाते हैं एग्ज़ाम देने के लिए तो जब आपका बायोमेट्रिक हो, आधार के थ्रू केवाईसी हो आपका, तो वहाँ पर किसी भी प्रकार की समस्या आपकी ना आए। प्रॉपरली आप अंगूठा लगाएँ और आपकी सारी जानकारी वहाँ पर मैच हो जाए। तो इस प्रकार से जो है आधार आपका जो है अपडेट होना चाहिए, सारी जानकारी उसमें प्रॉपरली होनी चाहिए। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप इसको जो है अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। और ये जो छप्पन पेज की नियम पुस्तिका है, आप इसको जो है हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पर इसका लिंक मिल जाएगा। डायरेक्टली व्यापम की वेबसाइट पर भी आप ये आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है ये जो है आपको डाउनलोड करके इसको जो है अच्छे से पढ़ लेना है पहले आवेदन करने से पहले, ताकि आपको पता चल जाए कि आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं या नहीं हैं, या किस पोस्ट के लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है इस जो है पीडीएफ में आपको यहाँ पर मिल जाएगी समूह फाइव के लिए। तो क्या किस प्रकार की योग्यता है यहाँ पर, क्या मांगा है इसने, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर आपको पढ़ने को मिल जाएगी। तो आई होप यहाँ पर जो है आयु सीमा के बारे में कुछ देख लेते हैं यहाँ पर जानकारी हम। तो यहाँ पर दिया है खुली प्रतियोगिता सीधी भर्ती के लिए यहाँ पर दिया है अठारह से चालीस यहाँ पर दिया है। अनुसूचित जनजाति और शासकीय निगम स्वशासी सैनिक और निःशक्त महिलाएं अनारक्षित अठारह से पैंतालीस, अधिकतम आयु में पाँच वर्ष की यहाँ पर छूट भी दी जाएगी साथ में। तो आयु के लिए यहाँ पर छूट दी गई है। और और कुछ देख लेते हैं अगर कुछ मिल जाए इसमें तो। इससे रिलेटेड कोई जानकारी अगर अपन को मिलती है तो आपको मैं यहाँ पर बता देता हूँ।
तो यहाँ पर देखिए नियुक्ति के लिए ये तो आपको देखिए यहाँ पर इसको जो है पढ़ना पड़ेगा। तो क्या होगा, इस, इसको अपन पढ़ेंगे तो क्या समय यहाँ पर ज़्यादा लग जाएगा, तो इसको अभी हम नहीं पढ़ेंगे यहाँ पर, क्योंकि ये वैसे भी चौदह अक्टूबर से यहाँ पर जो है स्टार्ट होने वाले हैं। तो अगले वीडियो में जो है इसकी डिटेल में जानकारी हम मैं आपके लिए यहाँ वीडियो के माध्यम से लेकर आ जाऊँगा, तो वहाँ पर भी जो है सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन कर दी जाएगी। तो फ़िलहाल ये शॉर्ट में एक जानकारी थी आपके लिए यहाँ पर कि इस फॉर्म के लिए अगर आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर इसको आप अप्लाई करिएगा और कोशिश करिएगा कि अच्छे से अच्छे नंबर लाकर जो है इसमें अपना सिलेक्शन लेकर आ जाएं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो में अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा कि वैकेंसी से रिलेटेड जो जानकारी है हमेशा हम आपके लिए लेकर आते रहें और आपको इसका नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलता रहे। वीडियो में इतना ही। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।